हेलो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, मैं फिर से आ गया हूँ एक नई वीडियो लेके नए टॉपिक पर। सो, आज का मेरा टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप भी पेन लवर हो, पेन आपकी जाने तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दो। एंड अगर आप इंस्टाग्राम पे भी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो ग्रैंडपा फाउंटेन पेन्स की नेम से। सो, आज मैं लेके आया हूँ video about best fountain pens for sixty rupees. So sixty rupees में अभी करंटली मुझे जो पेन्स मिले मैं उस उन पे वीडियो बनाऊंगा। सो, चलिए बिना किसी देरी किए हुए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं देखूंगा मुझे सिक्सटी रुपीज़ में कौन कौन से फाउंटेन पेन्स कौन कौन सी कंपनी की ओर से मिले हैं। एंड सबसे पहले मैं बता दूं कि ये सभी पेन्स मैंने परचेज किए हैं, कोई भी सबसे पहले मेरे पास आता है हाउजर का Inkip XO, okay. So then मेरे पास आता है एंकर का। इस कंपनी को मैंने पहली बार ही सुना है, सो मैंने इसलिए इसको भी परचेज कर लिया। सो, एक मेरे पास ये भी है मोन्टेक्स क्लासिक गोल्ड। वाओ, मुझे मोन्टेक्स के फाउंटेन पेन्स बहुत ही अच्छे लगते हैं। And by the way Montex का एक और फाउंटेन पेन है जिसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगा, एंड बट उसके लिए आपको मेरे चैनल सब्सक्राइब करना होगा एंड उसके ऊपर वीडियो जल्दी आएगी। सो, आप कमेंट करके बताओ कि वो कौन सा पेन है। देखता हूं मैं कि आप गेस कर पाएंगे कि वो पेन कौन सा है। आप सोचो कि मोन्टेक्स का कौन सा फाउंटेन पेन अभी ट्रेंडिंग में है। सो, नेक्स्ट आता है फ्लेयर इंकी वुडी। ये भी मुझे नया मॉडल लगा तो इसलिए इसको भी परचेज कर लिया। सो, ये है फ्लेयर इंकी ग्रिपो, वाओ। सो एक ये है मेरे पास सेलो एक्सीड। फ्रेंड्स ये सभी पेन्स हैं सिक्सटी रुपीज़ के, कोई भी फिफ्टी का नहीं है, कोई भी सेवेंटी का नहीं है, ये सभी के सभी है सिक्सटी रुपीज़ के फाउंटेन पेन। सो हाउजर इनकी भी बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे सिक्सटी रुपीज़ इसकी मेंशनड है एमआरपी, एंड ये 2022 का मैन्युफैक्चर्ड है। एंड इसके साथ हमें मिलता है कन्वर्टर, ओके। एंड एंकर भी मैन्युफैक्चर्ड है 2023, ओके। एंड इसके साथ हमें चार कार्टेज मिलते हैं, इसके साथ तीन मिले थे, इसमें सबसे ज़्यादा कार्टेज है आई थिंक। सो ये मोन्टेक्स का मैन्युफैक्चर 2017 है, I don't know कि ये अब अब होगा या नहीं, ओल्ड स्टॉक में ये है। एंड इसके साथ मिलते हैं दो कार्टेज, बट ये गोल्ड लुक में मिलता है, क्लासिक लगता है। सो, अब तो अगर आप ऐसा पेन लेंगे तो ये नॉर्मली हंड्रेड रुपीज़ का होगा आई थिंक। एनीवेज हमें इसके साथ में मिलता है एक कन्वर्टर, तीन कार्टेज, ये है वुडी, ओके। इसके साथ मिलते हैं हमें दो कार्टेज एंड ये मैन्युफैक्चर्ड है 2023 सेम, एंड ये थोड़ा डिफरेंट है, देखते हैं इसको भी। एंड ये 2022 manufactured, okay. And the last but not least, इसमें भी ग्रिप है, नाइस।
एंड ये है 2019 मैन्युफैक्चर ग्रेट सो अब मैं करूँगा इन सभी को अनबॉक्स एंड मिलता हूँ अनबॉक्सिंग के बाद। सो, देख सकते हैं मैंने इन सभी को अनपैक कर लिया है फ्रेंड्स सो, यहाँ पे मेरे पास है दो fountain pen with converters and three three cartridges okay so यहाँ पे मेरे पास दो पेन है जिनके पास है मेटल क्लिप ओके यहाँ पे मेरे पास दो पेन्स हैं जिनमें लगी हुई है रबड़ ग्रिप ओके सो देख सकते हैं ये मेरे पास तीन कैटेगरीज के सिक्स फाउंटेन पेन्स है टोटली ओके नाइस सो इसमें सबसे पहले मैं चूज़ करूँगा फ्लेयर इंकिप वुडी को, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। देख सकते हैं इस पेन की लुक्स कितनी अमेजिंग है। इसमें वुड फिनिश हमें देखने को मिलती है। ये फिनिश सभी पेन्स में सेम होगी एंड ये इसमें आपको कलर्स डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिल जाएँगे। सो, इसे मैं ओपन करूँ तो वही हमें नॉर्मल ग्रिप मिलती है नथिंग स्पेशल एंड इसके साथ वही हमें एक कन्वर्टर मिलता है तीन कार्टेज मिलती हैं। एंड सिक्सटी रुपीज़ में हमें एक कंप्लीट पैक मिलता है जो कि एक अच्छी बात है। ये हाउज़र एक्सो इंकिप फाउंटेन पेन ये फुल पेस्टल कलर में आता है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं। एंड इसमें वही सिंपल प्लास्टिक क्लिप जैसा कि उसमें है। एंड इसकी ग्रिप भी सेम टू सेम वैसे ही है। इसके साथ भी मिलता है मुझे एक कन्वर्टर एंड तीन अनब्रांडेड कार्टेज हम बढ़ते हैं। ये है fountain pen from Anchor this fountain pen name Supreme so sixty rupees में ये काफ़ी गुड लुकिंग फाउंटेन पेन है, जिसको रंगोली टाइप एंड कलाकृति अच्छी लगती है तो वो इस पेन की ओर जा सकता है definitely friends hundred percent and इसमें मेटल क्लिप लगा हुआ है, जो कि इन दोनों से अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा। एंड यहाँ पे देख सकते हो कितना ही सुंदर इसका डिज़ाइन है। मुझे इसका डिज़ाइन पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया। इसे ओपन करते ही मुझे देखने को मिलती है एक अनकॉमन ब्लैक ग्रिप। किसी किसी को वो ट्रांसपेरेंट ग्रिप अच्छी नहीं लगती लाइक मी सो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। सो, इसमें देख सकते हैं एंकर की ब्रांडेड निब लगी हुई है एंड ये निब भी नॉर्मल नहीं है एंड समथिंग डिफरेंट है। एंड ये पोस्ट करने के बाद और ज़्यादा सुंदर लगता है निब एंड क्लिप मैच होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। Anyways I know continue use के बाद ये फेड हो सकता है बट मैं इसे कंटिन्यू यूज़ नहीं करूँगा। एंड इसके साथ हमें अनब्रांडेड चार कार्टेज मिलते हैं ओके एंड नेक्स्ट मैं बढ़ता हूँ ये है Montex classic gold fountain pen. So इसके साथ भी हमें मिलता है एक मेटल क्लिप जो कि अच्छी बात है फ्रेंड्स। एंड देखने में पेन काफ़ी ज़्यादा क्लासिक लगता है। एंड इसमें वही प्लास्टिक ग्रिप जो कि मुझे ठीक ठाक लगती है। एंड मोन्टेक्स की ब्रांडेड निब है जो कि अच्छी बात है। पोस्ट करने के बाद ये पेन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा गुड लुकिंग फाउंटेन पेन लगता है। एंड तब तो ये सिक्सटी रुपीज़ का था, इसलिए मैंने इसको ऐड किया है। अब इसकी प्राइस I don't know कितनी होगी एंड ये अवेलेबल है या नहीं I don't know. So next आता है हमारे पास Cello Exceed total fountain pen. इसे अनकैप करते ही मुझे दिखती है हुडेड निब एंड इसमें लगी हुई है रबड़ ग्रिप एंड जो कि पकड़ने में ये मुझे अच्छी फीलिंग दे रहा है, कंफर्टेबल फील हो रहा है फ्रेंड्स। देखने में पेन की लुक्स ठीक ठाक है फ्रेंड्स। एंड इसके साथ में हमें वही नॉर्मल दो कार्टेज मिलते हैं unbranded. And the last but not least ये फ्लेयर इंकिप ग्रिपो। अनकैप करते मुझे वही सेम टू सेम उसके जैसी निब दिखने को मिलती है हुडेड। एंड इसमें जो फीलिंग आती है ना friends, very very comfortable friends. इससे हम मैं लॉन्ग राइटिंग तो आराम से कर पाऊँगा फ्रेंड्स। इसकी लुक्स इतनी अच्छी नहीं लग रही है बट ये कम पकड़ने में इतना कंफर्टेबल है ना फ्रेंड्स, मैं क्या बताऊँ। एंड इसके साथ मुझे ब्रांडेड दो कार्टेज देखने को मिलते हैं जो कि एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। एंड पेन की लुक्स भी ठीक ठाक है एंड गुड है फोर सिक्सटी रुपीज़। सो अब मैं आपको दिखाऊंगा इन सभी का राइटिंग एक्सपीरियंस। सो मैं चूज़ करूँगा ये वाला पेन जिसे मैं सबसे पहले अनपैक किया था। सो, ये है फ्लेयर इंकिप वुडी। इसे मैं डिप टेस्ट करूँगा। Flair Inky Woody fountain pen. Friends इसकी निब मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, फाइन है एंड स्मूथ भी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी निब है फ्रेंड्स इसकी। इसके साथ मुझे एक कन्वर्टर, तीन कार्टेज भी मिले friends for sixty rupees only. One converter, three cartridge. So nice pen. पास है हाउजर एक्सो फाउंटेन पेन। इसकी निब भी सेम टू सेम फ्लेयर जैसी है, फ्लेयर की कंपनी है।
थिंक ये
इसमें भी हमें एक कन्वर्टर एंड तीन कार्टेज देखने को मिलते हैं।
अगर आप
आपको वुड फिनिश नहीं अच्छी लगती तो आप ऐसी प्लेन सटल पेस्टल फिनिश में भी जा सकते हैं फॉर सेम प्राइस। तो नेक्स्ट है Anchor सुप्रीम। सो ये पेन तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है, देखते हैं। I hope ये पेन लिखने में भी उतना ही ब्यूटीफुल हो। नहीं गई।
या Anchor सुप्रीम, इसमें फाइन निब लगी हुई है एंड I think इसमें अभी तक इंक नहीं गई अच्छी तरह से। सो या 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 सिक्सटी रुपीज़ इसके भी एम आर पी है एंड दिखने में पेन काफ़ी ज़्यादा सुंदर एंड बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है फ्रेंड्स। हमारा मोंटेक्स का क्लासिक गोल्ड फाउंटेन पेन, ये भी बहुत अच्छा फाउंटेन पेन है एंड इसे डिप करके देखते हैं। वाह वाह वाह, मोंटेक्स की निब तो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होती है। मोंटेक्स क्लासिक गोल्ड बहुत ही ज़्यादा स्मूथ निब है फ्रेंड्स इसकी, very very smooth medium nib. So इसका प्राइस भी है सिक्सटी रुपीज़ एंड इसके साथ भी मिलते हैं दो कार्टेजेस। सॉरी फ्रेंड्स, Anchor के साथ मुझे मिले थे फोर कार्टेजेस, मुझे थोड़ा सा स्किप हो गया माइंड से। एंड ये ग्रिप सीरीज़ का सेलो एक्सीड, सो ये है मेरे पास, wow Cello Exceed, okay nice fine nib, same sixty rupees and with two cartridges. Last but not the least, Flair Grippo, इसे भी डिप करते हैं। सो, देखते हैं इससे भी लिख कर। सॉरी सॉरी अभी इसमें इंक नहीं आई मेरे पास। Flair very good writer Grippo, काफ़ी ज़्यादा गुड स्मूथ राइटर है फ्रेंड्स। ये भी सिक्सटी रुपीज़ एंड इसके साथ में मिलते हैं दो कार्टेजेस। सो, पकड़ने में ये भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है फ्रेंड्स, इससे भी अच्छी हैंड राइटिंग हो रही है एंड लॉन्ग राइटिंग के लिए ये दोनों पेन अच्छे हैं। सो, ये थे मेरे तीन कैटेगरीज के पेन एंड मैं अगर इनमें से एक चूज़ करूं तीन पेन तो सबसे पहले मैं जाऊंगा ये पेन की ओर। ये भी मुझे अच्छा लगा बट ये अभी अवेलेबल नहीं है तो मैं इसलिए इसको रखा है मैंने। सो सेकेंडली मैं जाऊंगा इसकी ओर। सो, एक ये वाला भी कन्वर्टर वाला भी मैं ऐड करूंगा अपने कलेक्शन में। आप मुझे बता सकते हो आपने इन तीनों में से कौन से पेन चूज करने थे अगर आपके पास ऑप्शन होती। सो आई होप आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो एंड अगर आपको ऐसी और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हो आपको किस पेन के रिलेटेड वीडियो चाहिए एंड किस टॉपिक पर। सो, मिलता हूँ एक नई वीडियो में नई टॉपिक पर, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।